Hello Everyone, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट सेवन Organisation का, ठीक है। और इसके अंदर जो हम लोग, इससे पहले मैं आप लोगों को ऑलरेडी अधिकार, उत्तरदायित्व वगैरह के बारे में बता चुका हूँ, अधिकार अंतरण के बारे में बता चुका हूँ, जवाब की निरपेक्षता यानी जवाबदेही जो होती है, जो आपकी अकाउंटेबिलिटी होती है, उसकी निरपेक्षता का सिद्धांत बता सक चुका हूँ कि कैसे आप उसको चेंज नहीं कर सकते। अभी ज़रा इनके बीच अंतर पढ़ लेते हैं कि भैया एक हमारे पास जो पावर होती है, जो हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और जो हमारी अकाउंटेबिलिटी होती है, उसके बीच अंतर क्या होता है। तो पहले तीनों की मीनिंग करते हैं। तो एक अधिकार जो होता है, इसमें क्या होता है, इसमें आदेश देने का अधिकार होता है, यानी हम किसी को ऑर्डर कर सकते हैं। जबकि जब आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसका मतलब ये होता है कि आपको कोई काम दिया गया है, सुपुर्द किए गए कार्य को करने का दायित्व, आपको कोई काम दिया गया है, आपको वो पूरा करना है, ठीक है। और जवाबदेहिता यानी अकाउंटेबिलिटी या क्रेडिबिलिटी जो मैंने बोला था, अकाउंटेबिलिटी जो होती है वो क्या होती है कि जो सौंपा गया कार्य है के परिणाम संबंध में जवाबदेहिता होती है, यानी वो काम कैसा हुआ है, अच्छा हुआ है, बुरा हुआ है, इसका आंसर आपको देना होता है, आप इसके लिए आंसरेबल होते हो। तो ये होता है तीनों का मतलब, ऑर्डर देना, काम को पूरा करना, काम के बारे में बताना, ठीक है। अगर इन तीनों के ओरिजिनेशन यानी उद्भव की बात करते हैं तो ये औपचारिक स्थिति से उत्पन्न होता है, यानी कि ये फॉर्मल से होता है। यह अधिकारी अधीनस्थ संबंध से होता है, यानी ये सुपरवाइजर और उसके अंदर जो काम करने वाला होता है उसके बीच जो रिलेशन होता है उससे होता है हमारे, यानी आप कह सकते हो ऑफिसर वर्कर रिलेशनशिप एक टाइप का। और ये उत्तरदायित्व से उत्पन्न होता है कि जवाबदेहिता, तो आप किसी को आंसरेबल तो आप तभी होगे ना जब आप अपनी अकाउंटेबिलिटी तो तभी दोगे ना जब आपको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी। तो जब आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी तो ही आपकी अकाउंटेबिलिटी जन्म लेती है। प्रवाह की बात करें यानी फ्लो की बात करें तो ये ऊपर से नीचे आता है, यानी उच्च अधिकारी से निम्न अधिकारी तक यानी अधीनस्थ तक आता है। ये अधीनस्थ से अधिकारी की ओर ऊपर की तरफ जाता है, यानी कि हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो नीचे से ऊपर जाती है। और ये वाली जो हमारी जवाबदेही है ये भी हमारी डाउन टू अप जाती है, ठीक है। अगर वापस लिए जाने की बात करते हैं तो इसे आप वापस ले सकते हो, यानी कि आप अपने जो आ, आदेश होते हैं उसे आप कभी भी वापस ले सकते हो, अपने आप अधिकार को कभी अधिकार को आप कभी भी वापस ले सकते हो, अपनी पावर को कभी भी वापस ले सकते हो। आप उत्तरदायित्व को कभी भी वापस नहीं ले सकते, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी को वापस नहीं ले सकते। हाँ, जवाबदेहिता को भी आप वापस नहीं ले सकते। आपके लिए अगर आप किसी चीज़ के लिए अकाउंटेबल हो तो आपको उसका जवाब तो आपको ही देना पड़ेगा, वो भी आप किसी से छीन, मतलब आपसे कोई छीन नहीं सकता। अब ये जो हमने पढ़ा कि ट्रांसफर ऑफ पावर, इसका फायदा क्या है, यानी कि जो हम पावर ट्रांसफर करते हैं उसका क्या मेन महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है। तो इफेक्टिव मैनेजमेंट, इसका मतलब क्या होता है कि इस ये है उद्देश्य को सफलतापूर्वक प्राप्त कर लेना, जो भी आपके गोल्स है आप उसको पूरी तरह से अचीव कर ले। अधिकार अंतरण से प्रबंधक के कार्यभार में कमी आती है, जो मैनेजर होता है वो उसका अपना वर्कलोड कम होता है और वे अधिक महत्वपूर्ण कार्य जैसे नियोजन, नियंत्रण, नियमन होगा ये, ठीक है, नियमन और नियंत्रण आदि पर अपना ध्यान केंद्रित करता है, यानी वो प्लान करने पर, डायरेक्ट करने पर और कंट्रोल करने पर ध्यान अपना देना चालू करता है, क्योंकि उसका वर्कलोड कम हो जाता है। देन आता है हमारा कर्मचारियों को प्रेरणा मिलती है। अब देखो जब आप किसी को वर्क दे देते हो, आपने उसको पावर दे दी, तो उससे क्या होता है, कर्मचारी को अपनी प्रतिभा को प्रयोग करने में ज़्यादा अवसर मिलता है। यानी कि वो क्या करता है, वो अपने ऊपर, वो अपने आप के टैलेंट को दिखा सकता है, वो अपनी क्रिएटिविटी को दिखा सकता है, और वो अपनी पर्याप्त अधिकार दिए जाते हैं तथा वे अपनी पर्याप्त अधिकार दिए जाते हैं। उन्हें निर्णय के संबंध में बार बार अधिकारियों के पास जाने की आवश्यकता नहीं होती और वह निर्णय को, को गति प्रदान करता है। कि अगर आपने उसे पावर दी है तो उस पावर का क्या करेगा, उसे बार बार अपने सीनियर से पूछने की जरूरत नहीं है, तो फटाफट क्या करेगा, काम करता हुआ चलेगा, ठीक है। देन कर्मचारियों का विकास होता है, बिल्कुल होता है, कर्मचारियों का विकास, ग्रोथ होती है उनकी। अधिकार अंतरण के कारण कर्मचारियों को अपनी प्रतिभा का प्रयोग करने का अधिक अवसर मिलता है, जो मैंने बताया, और निर्णय भी जल्दी लिए जा सकते हैं, जैसे कि बात है, तो विकास तो होता ही है। और देन उनके बीच जो कोऑर्डिनेशन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, उनका कोऑर्डिनेशन काफ़ी सही रहता है। अधिकार अंतरण के तत्व प्राधिकार, उत्तरदायित्व और जवाबदेहिता संगठन में विभिन्न उपकार्यों के बारे में अधिकार, कर्तव्यों तथा जवाबदेहिता को परिभाषित करने में सहायक होते हैं। सब कुछ स्पष्ट होने पर उत्तम समन्वय स्वतः ही स्थापित हो जाता है। यानी बोलने का मतलब ये है कि जब आप पावर को डिस्ट्रीब्यूट करते हो, अपने पावर को ट्रांसफ़र करते हो, तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफ़र होती है, देन उसके बाद दूसरे की अकाउंटेबिलिटी बनती है। तो जब वो छोटे छोटे काम में बट जाता है और पावर छोटे छोटे पार्ट में बट जाती है, तो उन लोग आपस में खुद ही कोऑर्डिनेशन बिठा लेते हैं। तो ये था हमारा अधिकार अंतरण के बारे में। अब नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें मैं केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण का करूंगा, इसीलिए इस वीडियो को छोटा ही रखते हैं। And thank you for your time.